नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे और अच्छे रहना। दोस्तों, हमारी पिछली वीडियोस को देखने के लिए और दिल से इतना प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज की वीडियो हम जानेंगे पाँच बाई आठ फीट में आपको टॉयलेट बाथरूम कैसे बनाना है। बहुत ही डिमांडिंग टॉपिक था, मैंने सोचा चलो इसके ऊपर वीडियो बना देता हूँ। वीडियो को पूरा देख के जाना, समझ में आ जाएगी आपकी पूरी वीडियो। अच्छी लगे तो जरूर लाइक करना और अभी तक आप, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों पाँच फीट बाई आठ फीट के टॉयलेट बाथरूम को आप तीन तरीके से डिजाइन कर सकते हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो की देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों आपके सामने अभी पाँच फीट बाई आठ फीट का स्पेस है, तो चलिए डिजाइन करते हैं पहले तरह का वॉशरूम। दोस्तों इसमें पाँच फीट वाली वॉल पे कॉर्नर पे मैं ढाई फीट का डोर लगा रहा हूँ, क्योंकि टॉयलेट बाथरूम का स्टैंडर्ड साइज का डोर ढाई फीट का होता है। अब डोर लगाने के बाद दोस्तों सबसे पहले हम लगाएंगे वॉश बेसिन। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया है कि हम सबसे ज्यादा टॉयलेट बाथरूम के अंदर वॉश बेसिन का यूज करते हैं पूरे दिन में। तो जरूरी यह है कि आपकी वॉश बेसिन ऐसी जगह पे हो जो फ्लोर एरिया ड्राई हो, क्योंकि फ्लोर का एरिया वेट रहेगा वहां पर तो आप पूरे घर को दिन भर गंदा करते रहेंगे। तो राइट कॉर्नर पे पहले मैं वॉश बेसिन लगा रहा हूँ ढाई फीट की। दोस्तों दोस्तों छह इंच का स्पेस छोड़ के वॉश बेसिन से अब हम लगाएंगे इसमें टॉयलेट सीट। डेढ़ फीट की टॉयलेट सीट में लगा रहा हूँ। दोस्तों जब भी आप टॉयलेट सीट लगाने वाले हों तो हमेशा सैनिटरी शॉप पे जाके ही पहले ही प्लान कर लें कि आपको कौन सी सीट लगवानी है, क्योंकि कुछ टॉयलेट सीट्स में नौ इंच का गैप आता है वॉल से जो उसका आउटलेट है, और कुछ आउटलेट चार इंच के गैप पे होते हैं टॉयलेट सीट के। तो लोग कई बार गलती करते हैं कि चार इंच का गैप छोड़ेंगे प्लम्बिंग में और नौ इंच वाली सीट ले आएंगे और फिर उनको दोबारा शॉप पे जाके उसको सीट को वापस करना होता है और इससे आपका डबल डबल खर्चा हो जाता है उसको लाने ले जाने का। तो टॉयलेट सीट कौन सी लगानी है आप पहले ही प्लान कर लें। यहाँ मैं डेढ़ फीट की टॉयलेट सीट लगा रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों टॉयलेट सीट लगाने के बाद अब सामने वाली पाँच फीट की वॉल के बीचों बीच मैं लगा रहा हूँ शावर, और शावर लगाने के बाद अब मैं रेफरेंस के लिए यहाँ पर एक बकेट रख देता हूँ और साथ ही साथ एक आदमी को खड़ा कर देता हूँ रेफरेंस के लिए, ताकि आपको चल जाए पता कि टॉयलेट बाथरूम के साइज एग्जैक्टली कितना है। दोस्तों ये मेरा टू डी मैप रेडी हो गया है और अब इसको हम थ्री डी में देखते हैं कि हमारा टॉयलेट बाथरूम कैसा लग रहा है। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि थ्री डी के अंदर टॉयलेट बाथरूम बहुत ही अच्छा लग रहा है, काफी स्पेस इसके अंदर बन पा रहा है। पांच बाई आठ का एक टॉयलेट बाथरूम था और आपको भी दोस्तों ऐसे ही बनाना है। अब दोस्तों बढ़ते हैं दूसरे डिजाइन की ओर। देखिए पांच फीट बाई आठ फीट का आपके पास स्पेस है और इसमें आठ फीट वाली वॉल पे मैं लगा रहा हूँ ढाई फीट का गेट और पांच फीट वाली वॉल से ढाई फीट का स्पेस छोड़ते हुए, जो दोस्तों मैंने ढाई फीट का स्पेस छोड़ा है यहाँ कॉर्नर पे मैं रखता हूँ ढाई फीट की वॉश बेसिन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि वॉश बेसिन पहले आनी चाहिए ताकि आप दिन भर वॉश बेसिन भी यूज कर सकें और आपका घर गंदा ना हो। अब जिस वॉल पे दोस्तों वॉश बेसिन लगी है उसी वॉल पे मैं लगा रहा हूँ टॉयलेट सीट, दीवार से छह इंच का गैप छोड़कर। और टॉयलेट सीट दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया ऐसी आपको लेके आनी है, नौ इंच का आउटलेट है या चार इंच का आउटलेट है वॉल से, वो पहले ही आप डिसाइड कर लें। अब दोस्तों अपोजिट वाली वॉल है जो पांच फीट की, इसके बीच में मैं लगा रहा हूँ शावर, ये बिल्कुल सेंटर पे है और इसके नीचे मैं रख रहा हूँ बकेट और साथ ही साथ एक आदमी को खड़ा कर देता हूँ ताकि आपको चल जाए पता कि कितना साइज बच रहा है। अब दोस्तों टू डी मैप हमारा रेडी हो चुका है पाँच बाई आठ के टॉयलेट बाथरूम का, और अब देखते हैं थ्री डी में कैसा लग रहा है। तो दोस्तों थ्री डी में कन्वर्ट करने के बाद काफी स्पेस बच रहा है टॉयलेट के अंदर, और इस तरीके से भी आप अपने पाँच बाई आठ के बाथरूम को प्लान कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं तीसरे लेआउट की तरफ पाँच बाई आठ में। दोस्तों इस लेआउट में पाँच फीट वाली वॉल पे राइट हैंड साइड पे मैं ढाई फीट का डोर लगा रहा हूं और जो स्पेस अंदर बचा है ढाई फीट का, वहां पर मैं अब वॉश बेसिन को फिट कर देता हूं। दोस्तों वॉश बेसिन फिट करने के बाद सामने पाँच फीट वाली अपोजिट वॉल पर मैं छह इंच का स्पेस छोड़ के डेढ़ फीट का टॉयलेट सीट लगा देता हूं, और साथ ही साथ जिस वॉल पे वॉश बेसिन लगी है उस वॉल पे वॉश बेसिन से ढाई फीट का स्पेस छोड़कर मैं शावर को फिट कर देता हूं। साथ ही साथ नीचे बकेट लगा देता हूं और एक आदमी को खड़ा कर देता हूं रेफरेंस के लिए। चलिए दोस्तों देखते हैं ये पाँच बाई आठ का वॉशरूम, ये वाला लेआउट थ्री डी में कैसा लग रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि थ्री डी में ये डिजाइन बहुत ही अच्छा लग रहा है, और इस तरीके से भी आप पाँच बाई आठ फीट के अपने वॉशरूम को डिजाइन कर सकते हैं।
दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि वीडियो आपको समझ में आई होगी। आपका कोई भी क्वेश्चन हो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछे। दोस्तों अगर आप अपने घर का नक्शा बनाना चाहते हैं तो नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।